abandon abandon यानि कि त्याग देना जब ban लग जाता है किसी चीज़ पर हम क्या कहते हैं कि अभी हमें और नहीं देखना हम इस पर ban लगा रहे हैं तो ban ban से आप याद रखिए abandon abandon का मतलब होता है त्यागना किसी चीज़ को त्यागना इसके लिए एक और word है desert d-e-s-e-r-t जो हमारा रेगिस्तान वाले desert है same desert की spelling यहाँ पर भी है आपको कोई नहीं मिलेगा रेगिस्तान में दूर दूर तक कोई नजर नहीं आएगा abandon ही हो जाता है रेगिस्तान लोग उसे abandon कर देते हैं leave छोड़ना quit त्यागना smoking quit हो वहाँ पर desert का प्रियोग होता है गंदी आदते quit होती है आप कोई important पद है position है वो renounce होती है और army वगेरा surrender करती है मैं थोड़ी यह बारी किया भी इसलिए आपको बता रही हूँ क्योंकि कभी कभी fill in the blanks में आ जाता है जिसे smoking के लिए आप desert नहीं इस्तमाल करेंगे smoking के लि renounce इस्तमाल करेंगे राम ने सिंगासन भरत के लिए renounce किया ठीक है इसलिए मैं तोड़ी बारी किया भी बताऊंगे ताकि आप fill in the blank समझें और साथ ही मैं कुछ examples भी दूँगी ताकि जो मैं meaning समझा रही हूँ वो आपके दिमाग में बैठ जाए यह तो था हमारा abandon अब हो स और काफी बार exams में यह नहीं आता है कि आप इसका exact synonym बताएं, exams में इस तरह से आजाता है कि जो दिये गए चार विकल्प हैं उन में से जो सबसे करीब है आप वो चुनिए इसलिए और भी थोड़ी गहराई से करना आपके लिए आवशक हो जाता है तो abandon का त्यागना होता है और इसका विप्रितार तक क्या होगा, antonyum क्या होगा, इसके antonyums है continue जारी रखना, keep अपने पास रखना, आप छोड़ नहीं रहे हैं, pursue, pursue का मतलब भी है जारी रखना, तो abandon, first वाला हमारा है और देखिए यह abandon की picture है, abandon में किस तरह से इसको kick out कर रहे हैं, लात मार के च example देती हूँ, छोटी बच्चियां, छोटी बच्चियां, females, baby girls, parents को नहीं चाहिए, तो parents उनको कहां abandon करते हैं, parents उनको dustbins के पास abandon कर देंगे, या फिर parents उनको किसी अनाथाश्रम के दरवाजे पर छोड़ देते हैं, बहुती बुरी बात है, बहुत दुखदाई है, पर ऐस आप कहीं बाहर जाते हैं, खानावाना खा लेते हैं, ओ, मेरी जेब में तो पैसे नहीं है, अबैश शरमिंदगी महसूस करेंगे आप, छोटे बच्चे अगर जूट बोलते हैं, तो इस तरह से फटकार परती है, पापा ममी से, फिर वो अबैश्ट फील करेंगे, result खराब हिम्मत बढ़ाना, emboldened, सहसी होना, हिम्मत दिखाना, emboldened, root word है ना हमारा bold, सहसी, निर्वीक, bold decision, मतलब एक बहुत ही हिम्मत वाला फैसला है, यह bold decision, तो यह है हमारे abash, abash मतलब to feel, आपको शरमिंदगी महसूस होगी, तब हम यूज़ करते हैं, abashed, abolish, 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 abolish का मतलब ह होता है, अंत करना किसी चीज का, अंत करना किसी चीज का कहलाएगा, आपका abolish, रद करना, cancel, nullify, आपने यह सुना होगा, null and void है अब यह rule, तो null and void का मतलब क्या होता है, null and void का मतलब होता है, कि अब यह लागू नहीं है, जिसे पहले क्या होता था, आपको एग गजटूड के पास जाकर अपना form अटेस्ट करवाना होता था अब आप खुद अटेस्ट कर सकते हैं जहां पर अटेस्टेशन मांगते हैं तो वो पुराने वाला रूल null and void हो गया वहां से आया हमारा nullify n-u-l-l-i-f-y nullify null, null और annal याद रखना दोनों थोड़े मिलते जूते हैं annal का मतलब भी है कि अब इसका अन्त हो गया है, अब यह लागू नहीं है invalidate valid, valid सुना है आपने मेरा बसपास अब valid नहीं है वो last month expire हो गया valid मतलब होता है कि वो अभी काम कर रहा है, अभी वो active है, invalid उसका ठीक opposite है कि अब वो लागू नहीं है तो abolish का synonym invalid भी होता है और negative negative का क्या होता है, negative मतलब है कि यह नकारादमक शब्द है, negate नहीं हो जाना तो abolish के लिए जो समानार तक है, cancel, nullify annal, invalidate negate, और क्या बांग करती है जनता, क्या-क्या abolish होना चाहिए, गुलाम प्रथा slavery abolish होनी चाहिए, मोनार्की यह abolish होनी चाहिए, और जनता को अपने हिसाब से सरकार चुननी चाहिए तो यह है abolish अब abolish के विप्रितार्थक क्या होंगे, antonyms क्या होंगे इसके, opposite क्या होगा, एक तो फाउंड का मतलब पाना भी होता है, कोई चीज खो गई थी और आपने वो पाली, I found my lost bag एक आपने सुना होगा ना foundation, foundation क्या होती है नीव, तो फाउंड के मतलब शुरुवात करना भी होता है, तो यह थे हमारे abolish के लिए synonyms और antonyms, याद रखना आप इन सब को, यह दो pictures है, देखिए, यहां महरानी की photo को लगा कर cross लगाया हुआ है, और लिखा है abolish the monarchy, की monarchy को abolish किया जाए और यहां पर यह एक गुलाम है, जो कह रहा है कि भई मुझे आजाद कर दो, इस slavery को खतम करो, abolishment यह हमारा था number 3, और अब हम चलते है number 4 पर क्या है number 4, abound आप ज़रा सोचने की कोशिश कीज़े, क्या आपने कभी भी यह सुना है bound, b, abound a, b, o, u, nd, abound abound का मतलब होता है, किसी चीज से पूरी तरह भरपूर होना, भरा हुआ होना, बड़ी मात्रा में उपलब्ध होना इतनी मात्रा में उपलब्ध है कि boundary से बाहर जा रहा है, कभी हम इसको कह रहे है, abound, boundary से भी बाहर जाएगा यह, तो boundary से बाहर चीजे कभ गिरती है, जब बहुत ज़्यादा भरी होई हो, तो abound, भरपूर होना, flourish, फलना फूलना, flourish होता है, फलना फूलना, swell, swell होता है पानी अब्जॉब करके जब फूल जाती है, कोई चीजे जैसे cotton होती है, इस तरह से teaming, T.E.E.M, team, यह भी होता है भरपूर होना और plentiful तो असान है यह आपने सुना होगा, देखो यह picture देखो, आप ध्यान से क्या कहती है the picture says it all, तस्वीर सब कह रही है आपकी, abound means abundant in quantity, भरपूर मात्रा में, मान लीजे, किसी तलाब में बहुत सारे मेंड़क है, हम कहेंगे it is abound in frogs, बहुत सारी मचलिया है, abound in fishes ठीक है, और इसका विपरीत क्या होगा, अब यह तो है भरपूर होना अब इसका विपरीत तो यह होगा कि shortage हो गई किसी चीज की, कमी हो गई deficient, very good deficient, first word, आपने सुना होगा vitamin की deficiency हो गई तो यह injection लग रहा है आपको vitamin supplements खाई आपका मजोर हो गए है deficiency destitute, destitute भी हो सकता है want, want मतलब होता है जरूरत और scarcity, scarcity मतलब होता है कमी हो गई है किसी चीज की इसकी pronunciation scarcity है जबकि बहुत लोग इसको scarcity, scarcity कहते है वो नहीं है और इसका एक और जैसे मैंने आपको बताया shortage, shortage of funds यह भी होता है तो abound के विपरितार थक यह है यह था हमारा number four number five देखते हैं हम number five abrupt number five abrupt देखिए मैंने आपके लिए सभी के बगल में हिंदी मीनिंग भी लिखा है पर कुछ एक हिंदी मीनिंग जो है वो जितने करीब हो सकते हैं वो उतने करीब हैं तो अबरप्ट का मीनिंग क्या है तो अबरप्ट का मतलब होता है यका यक या अचानक कोई चीज हो जाना लेकिन अचानक सडन भी होता है तो अबरप्ट का सिननम क्या है अबरप्ट का सिननम अबरप्ट होता है अचानक से कोई चीज हो जाना हमने उम्मीद ही नहीं की थे और वचानक हो गई तो एक तो इसका synonym हो गया sudden एक हो गया इसका blunt, curt, brief, hurried यह exactly synonym नहीं है पर आपके चार options में आप देखना अगर कुछ और fit नहीं होगा तो जब हम elimination method follow करेंगे तो हमें इनहीं के साथ चलना होगा अब antonym क्या है, antonym होगा की smooth smooth मतलब होता है बिना किसी रुकावट के आराम से सब कुछ हो जाना gradually, courteous, यह सारे abrupt के antonyms है number six, number six है हमारा accomplish accomplish का मतलब यह तो बहुत सुना होगा आपने बड़ा ही simple सा word है पर मैंने इसको इसलिए include किया है क्योंकि यहाँ पर इसका opposite for sick में दिया हुआ है, यह exams में आ जाते हैं important है exams में बहुत बार कोई ऐसा शब्द नहीं आएगा जो आपने कभी सुना ही नहीं है शब्द भी आते हैं जो आपने सुना है पर आपने उस पर दुस्ता इम ध्यान नहीं दिया इसलिए फिर यह पूरी comprehensive series की आप शक्ता है accomplish देखते हैं accomplish का क्या है accomplish का मतलब है कोई काम complete करना देखिए बीच में comp आया है na c o m p comp अब आप इस c o m p comp से याद रखें कि complete करना है यह पूरी series भी हम बिल्कुल complete करेंगे आप मेरे साथ साथ कीजिए पूरा करना synonyms देखते हैं हम इसके अगर आप कोई काम पूरा कर रहे हैं तो मतलब आप कुछ प्राप्ट कर रहे हैं achieve, achieve accomplish का synonym है attain, प्राप्ट करना gain, fulfill, realize realize का मतलब एहसास होना भी है और realization of a dream इसका मतलब क्या है कि किसी सपने की पूर्ती होना वो realize है तो ये picture देखिए आप यहाँ पर ये इनसान जो है ये plan कर रहा है pen के साथ उपर जा रहा है और finally फिर finally इसको यहाँ पर काम्याबी मिली, success इसका opposite क्या है इसका एंटनम तो होगा कि हम fail हो गए या तो आप accomplish करेंगे या आप fail होंगे अब मैं चाहूंगी इस साल कि आप सब का सपना सरकारी नौकरी पाने का accomplish हो पर जो लोग मेहनत नहीं करेंगे इसका एक और होता है forsake forsake का मतलब होता है बीच में ही हमने कोई चीज छोड़ दी हमने पूस को पूरा नहीं किया तो forsake और give up जो है वो इसके antonyms है number seven number seven देखते हैं अब हम number seven है abstract abstract का मतलब होता है hypothetical theoretic आपने सुना होगा abstract nouns abstract noun क्या होती है भाव वाचक संग्या है आप उसको देख नहीं सकते आप उसको छू नहीं सकते आपके वल महसूस करेंगे जिसे for example लोगों की जो ideas है भगवान के बारे में वो abstract हो सकते हैं आप उसको कुछ थाबित नहीं कर सकते हैं तो ये hypothetical है कालपनिक हो सकता है केवल किताबी बाते हो सकती है academic और speculative speculative मतलब है जिसके बारे में अटकले लग रही हो कुछ थोस नहीं है हमारे पास तो abstract है ये और इसके विपरीत क्या है इसके विपरीत है definite definite क्या होता है निश्चित specific abstract में clarity नहीं थी कि क्या है लोग अपने आप interpret कर रहे हैं लेकिन definite तो निश्चित है factual तत्यों पर आधारित concrete तो फिर सजा नहीं मिलेगी यही कहेगा जज्च एक कोट में क्योंकि उसको definite evidence factual evidence ये चाहिए तो ये इसका opposite था next है हमारा absurd a b s u r d absurd absurd होता है अजीब अजीब जो normal नहीं है साम्माल्य नहीं है absurd उसको हम कहेंगे absurd ये generally वो चीजे होंगी जो बेवकूफी भरी होंगी तो foolish idiotic बेवकूफी वाला silly insane nonsensical हम अक्सर कहते है न nonsense nonsense हम किन बातों पर कहेंगे ये बिल्कुल बक्वास है नहीं ऐसा कुछ तो nonsensical भी absurd का synonym होगा ये picture देखो आप क्या आपको लग रहा है कि picture अजीब है बिल्कुल अब ये आदमी जो है ये पीछे की तरफ जा रहा है जब को जा इस दोनों चीज़े reverse order में होनी थी absurd है विसंगती विसंगती हमें लग नहीं रहा कि दोनों चीज़े आपस में जाती है absurd का antonym क्या है absurd का opposite क्या है absurd का opposite है logical logical आया root word logic से logic क्या होता है तर्क जब आप किसी चीज़ के लिए तर्क देंगे तो वो non-sensical नहीं होगी वो absurd नहीं होगी logical sensible बाते logical होती है business logically चलते है और इसी में एक और है reasonable reason का मतलब क्या है कि उसके पीछे कारण जानना reasonable, rational, logical ये सभी absurd के opposite है antonyum है number nine number nine number nine है हमारा abundant abundant होता है बड़ी मात्रा में available abundant इस time क्या है कि जो मान दीजे winter season है तो आप देखेंगे abundant rose flowers abundance का मतलब होता है बड़ी मात्रा में उपलब्द है it is available in plenty ample, generous, heavy, bountiful, plentiful ये सभी हैं abundant के synonyms बड़ी मात्रा में उपलब्द है आपके लिए तो हम कहेंगे abundance या abundant number nine अगर आप ध्यान दें तो एक और इससे पहले word आया है हमारा about क्या वो भी बड़ी मात्रा में available था जिसके लिए मैंने आपको कहा था boundary से ही बाहर निकल रहा है yes, ये दोनों synonyms भी हो सकते हैं आप connect करने की भी कोशिश करें इसका opposite क्या है इसका opposite है antonym क्या है इसका rare, दुरलब मिलेगा ही नहीं, rare species है ये, dogs एक abundant species है, लेकिन अगर मैं आप से बोलू कि जो ऐसे दिली में इतनी वो बात चली थी, कि वो जो छोटी सी चड़िया है गौरेया, वो धीरे-धीरे rare होती जा रही है दिखती ही नहीं है और scarcity, हमने पीछे बात की shortage हो जाना, किसी चीज की कमी हो जाना तो abundant का जो antonym है, rare और scarcity है ये देखिए ये picture ये क्या कह रहा है be grateful when you find yourself in a position to help others because it means you are abundant, बिल्कुल सही आप दूसरों की मदद तभी तो करेंगे जब आपके पास कोई चीज abundance में available हो charity भी तभी होगी जब मेरे पास उपलब दो, ऐसा तो नहीं हो सकता कि मैं गरीब हो और charity करने की सोच रही हूँ वो तो absurd हो जाएगा और अभी हमने absurd भी किया यह अजीब सी बात हो जाएगी नमबर 10 accelerate accelerate, accelerator का मतलब होता है तेजी से बढ़ना गाडियों में accelerator होता है क्या करता है accelerator आप accelerator दमाएंगे 23-24 साल के लड़के उनका पैर accelerator पर ही रहता है तो यह accelerator क्या करता है यह गाड़ी की speed बहुत बढ़ा देगा बिल्कुल सही तो accelerator का मतलब होता है accelerate का मतलब तेज गती से बढ़ना हेसन आपने word सुना होगा हेस्टी हेस्टी का मतलब होता है उतावला तो हेसन इसका synonym है hurry इसका synonym है quicken इसका synonym है hustle इसका synonym है expediate और speed up यह सब इसके synonyms है picture देखिए दीरे-दीरे-दीरे speed बढ़ रही है और यहाँ पर यह कह रहा है I am accelerating because I am speeding up अब इसका opposite क्या है इसका opposite है decelerate decelerate बहुत सारे शब्दों के पहले गए de लगा देते हैं तो वो विपरित आर्थक बन जाएंगे retard एक होता है progress progress मतलब तेज गती से आगे बढ़ना और retard का मतलब होता है उसका ठीक विपरित पीछे की दिशा में slow down, slow हो जाना यह होता है इसका opposite question number 11 word number 11 accumulate accumulate होता है जमा करना बड़ी मात्रा में कोई चीज जो है आपने कहीं इखटी कर रखी है लोग काला धन accumulate करते हैं ध्यान दीजिए accumulate जो है एक negative शब्द नहीं है पानी accumulate किया जाता है dams में बिल्कुल वहाँ पानी खटा होता है लेकिन hoarding जो शब्द है h o a r d i n g hoarding hoarding होता है छिपा कर इखटा करना इसमें एक negativity है काले धन के लिए एक better word है hoarded money hoarded black money fill in the blanks में आपको दे सकते है कि hoarding आएगा या accumulate आएगा आपको पता होना चीजिए कि चिपा कर black marketing होती है दुकानदार एक shortage create कर देते हैं hoarded sugar होगी वो hoarded products होंगे वो accumulate होता है जमा करना ठीक है इखटा करकर करके जमा करना अब इसका synonym क्या है ये देखिए ये picture याद में एक के उपर एक लगा कर accumulate कर रहा है synonym है इसके aggregate amass collect garner gather pile up देर लगाना तो ये accumulate है और इसके antonym क्या है इसके antonym है disperse करना disperse का मतलब होता है चीजों को अलग-अलग दिशाओं में भेजना या फेकना आपने कभी देखा है कोई किसान खेत में अगर वो बीज बो रहा है वो कैसे करेगा वो अपने हाथ से इदर उदर बीज फेकेगा अगर वो फेक रहा है तो वो disperse कर रहा है मैंने अपने जासूसों से कहा कि वो सभी दिशाओं में disperse हो जाए मतलब वो सभी दिशाओं में चले जाए और fail जाए यह disperse है scatter का मतलब भी यही होगा यह simple सा है तो accumulate के opposite होंगे disperse और scatter number 12 accuracy accuracy आया है हमारे root word accurate से accurate का मतलब क्या है accurate का मतलब है exact बिलकुल ठीक exact आप मुझे accurate answer दीजे आप गोल बोल बाते मत कीजे आपके फादर पूछेंगे आपका result कैसा रहा और आप कहेंगे ओ पापा पता है इतने बच्चे fail हो गए इतने बच्चों की री आ गई और फिर आपके फादर बोलेंगे मुझे accurately अपने marks बताओ कि तुम्हें कितने मिल exactly बताओ yes यही होगा और उसके बाद आप कैसा महसूस करेंगे आप महसूस करेंगे abashed हमने abashed भी किया first slide देखिए abashed था उसमे accurate बिल्कुल सही बिल्कुल सटीक correct exact veracity veracity होती है सच्चाई और यह बहुत आता है exams में आप जरेस को अंटरलाइन कीजिए veracity precision precise exact सटीक यह सब है accurate के synonym अब इसका opposite क्या होगा इसका opposite होगा inaccurate error anomaly anomaly होता है abnormal सामान्य और इसकी picture देखिए कि यह जो तीर है सभी में बिल्कुल सटीक निशाने पर लगा है accurate लगा है ठीक है तो यह है number 12 number 13 number 13 है accuse accuse होता है आरोप लगाना कभी कभी जब आप यहाँ पर मेरा जो main word होगा वो देखेंगे तो आपको लगएगा मैं आपने इसलिए include किया है क्योंकि synonyms देखिए synonyms में आपको दे रखा है denounce incriminate क्या आपको incriminate पता है ज़रूरी नहीं है आपके exam में accuse ही पूछा जाए exam में incriminate भी पूछ सकते है और आपके जो four options है हो सकता है उसमें indict हो हो सकता है उसमे accuse हो तो हम सभी करेंगे incriminate के लिए आसान शब्ध है accuse अब मैं आपको incriminate को याद करने का तरीका बताती हूँ criminate में crime आया है crim, c-r-i-m, crim तो बेचारा जो criminal है खेर वो बेचारा भी नहीं है criminal है criminal जो है उसको हम accuse करेंगे आरोप लगाएंगे उस पर वो incriminate होगा आरोप लगाना charge, yes बिल्कुल charges लगाते है indict, denounce denounce का मतलब होता है त्याग देना denounce, allege, आरोप लगाना allegation सुना है आपने, allegation होता है आरोप, it's a false allegation यह जूटा आरोप है तो यह देखिए यह lady किस तरह से इस आदमी पर चिला रही है और यह आदमी कह रहा है मैं, मैंने ऐसा किया ऐसा लग रहा है, तो यह this lady is accusing this man वो इस पर आरोप लगा रही है और antonym क्या है, इसके विपरितार्थक है, विपरितार्थक है defend, बचाओ करना, exonerate exonerate होता है, बरी कर देना हर तरह क्या रोप से, यह इसके antonyms है number 14, number 14 है acquire, acquire का मतलब होता है प्राप्त करना कोई फाइदा, to get procure, obtain, secure यह सभी है acquire के synonyms, और opposite होंगे, त्यागना त्यागना होगा, relinquish forgo, और for feet number 15, हम करते है number 15 number 15 में हमारा जो शब्द है, वो है acute एक acute angle सुना है आपने, right, maths में तो बिल्कूल हमें छोटी classes में acute angle, equilateral triangle वो सब सिखा देते हैं, पर उस acute का, इस acute से कोई लेना देना नहीं है, acute का मतलब होता है, बहुत तेज और तीखा, लेकिन अगर मैं कहूँ, बहुत ही तेज चकू है यह बहुत ही तेज चाकू है, तो मैं नहीं कहूँगी it's an acute knife, no ठीक है, नहीं, लेकिन मैं वहाँ जरूर कहूँगी, जहां मैं कहना चाहते हैं, ओ कमर में dim, dull, obtuse, यह इसके opposite है next है हमारा adamant, adamant होता है अटल, अपनी बात पर बिलकुल अटल है यह आदमी इदर से टस से मस भी नहीं होगा, उसको हम कहते हैं adamant ठीक है, अब ध्यान दो, यह picture देखो, फिर उसके बाद चलूँगी यहाँ पर यह कहते है, Mr. Adam, यह teacher है Mr. Adam, okay यह teacher है Mr. Adam, Mr. Adam, the strict teacher is adamant about grading तो Mr. Adam adamant है कि वो सभी बच्चों को grades देंगे और यह बच्चा क्या कह रहा है, Mr. Adam can you give me B and Mr. Adam is adamant कि वो इसको B देंगे नहीं तो adamant के लिए एक और होता है, inflexible flexible क्या होती है, जैसे online coaching flexible है आप जब चाहें देखिए वीडियो, रात में देखिए, दोपेर में देखिए सुबह देखिए, आपकी मर्जी है, लेकिन जो classroom coaching होती है वहाँ पर एक fix time होता है, वो inflexible है तो adamant synonym है inflexible का, जो अपनी बात पर अटा रहे synonym है, इसके stubborn, जिद्धी, obdurate, inflexible, rigid और इसके antonyms है, flexible, suppleness, suppleness होता है, softness और है tender, अराम से adjust करेगा, adjustable, यह सभी इसके antonyms है number 17, number 17 है हमारा adequate, adequate होता है प्रियाप्त मात्रा में कोई चीज आपके पास available है तो इसके लिए enough, satisfactory, sufficient, average, decent, यह सभी जो है, यह adequate है, जैसे for example मैं आप से कहूँ कि आप वो job क्यों नहीं जाइन कर रहे हैं, आप कहेंगे ma'am they are not offering me adequate salary, यानि कि वो मुझे इतनी तंखा नहीं दे रहे हैं, जितनी कि मुझे चाहिए और इसका opposite क्या होगा, इसका opposite होगा, यहाँ पर they are not offering me adequate salary, उसके बाद इसके opposite क्या होगा, इसके opposite होगा adequate, प्रियाप्त मातरा में available, opposite क्या होगा, deficient, wanting, insufficient, shortage आप root word जानेंगे, sufficient, sufficient मतलब होता है काफी, इसका opposite क्या होगा, insufficient next है हमारा admire, admire का मतलब होता है किसी की प्रशन सा करना, किसी की तारीफ करना मैं admire करते हूँ उन लोगों को जो अपनी महनत के दम पर आगे बढ़ते हैं, admire admire का synonym है appreciate, praise, value, respect, like, regard, आजकल इस तरह से muscular men जो होते हैं सब लोग उनको बड़ा admire करते हैं, wow, wow करते हैं, तो ये admire हो रहा है, admiration और इसका opposite क्या होगा, इसका opposite होता है, आरोप लगाना, blame, condemn, निंदा करना, disapprove ये सभी इसके opposite है, women admire करती हैं, jewelry, women admire करती हैं, diamonds, men admire admire करते हैं, बड़ी-बड़ी गाड़ियां, तो हम सब की अलग-अलग चीज़े हैं, जो वो admire करते हैं, चलिए, आगे चलते हैं, admire के बाद, number 20, adopt, आपने सुना होगा, adoption, adoption का मतलब होता है, गोद लेना, और हम कब किसी चीज़ को गोद लेंगे, जब हम उसको गोद लेंगे, हम उसको स्विकार कर रहे हैं, उसको स्विकार करना, affirm इसका synonym है, ये देखिए, ये मदर इस baby के साथ है, और क्या कह रहा है ये, being adopted, गोद लेना, affirm मतलब होता है, पुष्टी करना, महर लगा देना, स्विकार करना, approve का मतलब भी यही है, आपने सुना होगा, कि मैं किसी से पूछू कि आप छुट्टी पर क्यों नहीं गए, तो कहेंगे मुझे मेरे department से approval नहीं मिला, तो approval मतलब होता है, पुष्टी, confirm, पुष्ट सैंशन, मेरी लीव सैंशन नहीं हुई, काफी common word है यह, पास, पारित होना, रैटिफाई, पुष्टी, और इसका opposite क्या है, इसका opposite है, डिस्क्लेम, एक चीज़ को आप अडॉट कर रहे हैं, जैसे for example मैं कहूँ कि factory ने एक नई production टेक्नीक को अडॉट किया है, क्योंकि पु number 20, number 20 है adventurous, root word ले लेते हैं, adventure हम, क्या आप कभी गोवा गए हैं, वहाँ पर बहुत सारे adventure sports होता है, उसमें क्या होता है, adventure sports में, उसमें आप एक hot air balloon में जा सकते हैं, आप टारा gliding कर सकते हैं, इस तरह की चीज़े होती है, adventurous का मतलब होता है, उत्साही, जिसको नई नई करने में मज़ा आए, कभी river rafting के लिए जाने पर मज़ा आए, तो वह होगा adventurous, तो ऐसे लोग क्या होंगे, वह bold होंगे, वह dare devil होंगे, वह daring होंगे, वह risk लेने वाले लोग होंगे, तो यह सभी जो हैं, यह adventurous के opposite हैं, generally 23-24 years की age में हम ऐसे ही होते हैं, सभाव के, लेकिन जै हो जाएंगे, हम cautious हो जाएंगे, cautious मतलब सचेत, सतर्क और ध्यान देकर काम करने वाला, timid हो जाएंगे, timid का मतलब थोड़ा shy भी होता है, तो यह सभी adventurous के opposite हैं, number 21, number 21 में जो मैंने picture लगाई है, मुझे बहुत पसंद है, देखिए, very nice, okay, घर मैं ही कह रही हूँ, very nice, adversity, adversity का मतलब होता है, प्रती कूलता, यह एक, मैंने थोड़ी, ज़्यादा भारी हिंदी का शब्द, इस्तमाल किया, थोड़ा असानी से समझाती हूँ, जब चीजे विपरीत हों, जैसे आप सोच रहे हैं, वैसी हो नहीं रही है, प्रती कूलता कह लेजिए इसको, या फिर आप क को, you have to study against all adversities, adverse, A, D, V, E, R, S, E, adverse, reverse होता है, reverse क्या होता है, उल्टा, तो adversity वही है, कि उल्टा असर हो गया, दवाईयों का adverse effect हो जाता है, आप काफी पर पतले होने के लिए दवाई ले लेते हैं, या लंबे होने के लिए दवाई लेते हैं, इस तरह की दवाईयों का adverse effect हो helplessness से यादक न, जब आप अरसा हैसा मैसूस करेंगे, affliction, hardship, hardship होता है, मुश्किल, देखिए, और ऐसा कहा जाता है कि adversity में किसमत आपका की परिक्षा लेती है, और जो लोग adversity को डंग से face कर पाते हैं, वही तरक्की करते हैं, adversity देखिए, या दिया है, so expect the unexpected, unexpected मतलब जिसके पुमीद नहीं करे थे, वो हो जाए, and when it hits, hold your head up, don't look back, forward march, पीछे मत देखिए, देखिए, बारिश हो रही है, हवा भी चल रही है, इस आपमी ने, उसका किस तरह से सामना किया है, ठीक है, ये है adversity, और इसका opposite क्या होगा, इसकी opposite होगी, prosperity, prosperity मतलब समरिद्धी, सुख वगे प्रेम करना, parents, बच्चों से, students, teachers से, हमारा affection होता है, attachment, लगाव, liking, love, fondness, loyalty, ये सभी affection है, और इसके opposite क्या होते है, हमारे घर में pet animals कब होगे, जब होगे, जब हमें हमारे मन में उनके लिए affection होगा, और छोटे बच्चों के लिए, जिनको अच्छी बुरे की कोई पहचार नहीं है, उनके मन में सब के लिए affection होता है, ये picture आपके दिमाग में लेगी, see, the girl is loving the dog so well, antonyms क्या है, इसके, antonyms है, इसके दुश्मनी, enmity, hatred, grinna, dislike, नापसंद करना, ये सभी इसके antonyms है, number 23, aggregate, aggregate क्या है, आपका जो report card होता है, आप कोई भी report card खोल के देखना, school के दिया होता है, इस तरह से aggregate total, आपने देखा होगा, उसी साप को याद रहेगा, aggregate total, फिर आपके वहाँ पर total मांक सित्यादी सब दिये होते हैं, तो aggregate का मतलब होता है, इकटा करके बताना, कितना, amount, sum, total, totality, entirety, gross, ये सभी aggregate के synonym है, और opposite क्या होता है, opposite तो होगा इसका अकेला individual, separate, single, ये सभी antonym है, 24, aggressive, aggressive होता है, आकरामक, इसको बहुत गुस्सा आएगा, aggressive को, ठीक है, बहुत गुस्सा आएगा, मार पीट करने में आगे, और इसका अपने गुस्से पर काबो ही नहीं रहेगा, कुछ एक छोटे बच्चे बड़े aggressive होते हैं, स्कूल से रोज शिका आपका बच्चा दूसरे बच्चों को बहुत मारता है, अग्रेसिव, ठीक है, तो इसका सिननम है, होस्टाइल, मिलिटेंट, जो होते हैं, फिर बिली ग्रेंट, लडाकु स्वभाव का, अटाकिंग, देखिए ये बिली ग्रेंट जो है, ये वन वर्ड सब्स्टिशन में जब आप वन वर्ड सब्स्टिशन सारे, सिननम्स, अंटनम्स सारे, ये सब कर लेंगे, तो आपको लगए कि काफे सारे वर्ड कॉमन भी हो जाते हैं, यहां पर है बिली ग्रेंट, अटाकिंग, अटाक करने वाला, आकरमन करने वाला, उसको हम कहेंगे अग्रेसिव, फिर इसके विपरीत है, laid back, relaxed, easy going, tension नहीं लेता है, आप किसी भी चीज़ को लेकर अग्रेसिव हो सकता है, आप अपने करियर को लेकर आकरामक हो सकता है, यह नहीं मुझे करना ही है, तो अग्रेसिव एक नेगेटिव वर्ड तो एक्जाक्ली नहीं कह सकते हैं, कुछ जगह उप है, accept, consent, nod, nod होता है, गरदन इलाकर जब हम कहते हैं, हाँ, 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 sometimes you just nod और आपकी body language भी बात करती है, acid, acid होता है, generally तब इस्तवाल होगा, जब pressure या दबाव में आप किसी काम को करने के लिए मान जाएं, मान लीजे किसी के पास बहुत time से job नहीं है, ठीक है, तो वो ए सहमत होना, फिर है हमारा antonum, antonum क्या है इसके, disagree, differ, contradict, disagree, differ और contradict, disagree आप सहमत नहीं है, differ, different से आया न, differ, अलग-अलग, contradict, किसी का विरोध करना, opposite बोलना, alert, next है हमारा alert, simple सा word फिर से, सचेत, जैसा कि मैंने आपको कहा, कि मैं simple से लेकर, सब से मुश्किल तक सब आपके लिए cover करूँगी, बहुत ही comprehensive होगी, इसके बाहर से आने की संभावना न के बरावर है, तो alert, क्या कहती हैं आपकी mothers, girls, say especially, कि जब बाहर जाओ, रोड पर थोड़े alert रहना, सचेत रहना, कोई तुमारी जेब ना काट ले, क कर आप से पूछ सकते हैं कि बताइए इसके synonyms क्या है, very, very, watchful, watchman, हमेशा watchful होगा, keen, उत्सुक, तो ये सभी alert के synonyms हैं, opposite क्या है, antonyms क्या है, antonyms है, asleep, soya हुआ, sust, drowsy, inattentive, ये सभी इसके antonyms है, alliance, alliance होता है, समझोता, adjustment, alliance दो groups जो हैं, अगर वो मिलकर ये फैसला करते हैं, कि हम जो हैं, एक साथ काम करेंगे, तो भी alliance कहेंगे हम इसको, आपने एक insurance company का नाम सुना है, bajaj alliance, yes, वो bajaj और एक और organization है, जिसका नाम है alliance, उसका combination है, दोनों ने combine करके किया, तो bajaj alliance, एक insurance company है, यहाँ पर synonyms क्या ह है, देखिए, इस तरह से होता है, जब alliance होते हैं, दो लोग हाथ मिलाएं, कि yes, हमारा adjustment हुआ, कोलियेशन, मिली जूली सरकार को हम क्या कहते हैं, कोलियेशन, उनमें भी alliance है, league, union, association और group, यह सभी हमारे synonyms हैं, और opposite क्या है, opposite है, antagonism, विरोध, discord, hostility, यह सभी इसके विपिता तक हैं, number 28, number 28 है, alone, alone आपने बहुत सुनाओं का, बड़ा simple सा शब्द है, इसका मतलब है, अकेला, alone, lonely, lonesome, जिसमें भी यह LON, LON आएगा, जरा ध्यान दें, यह अकेले से संबंदित हो जाता है, single, अकेला, solitary, isolated, isolated, generally जगहों के लिए यूज होता है, किसी इंसान के लिए मैं आपको बताना चाहूंगी, लेकिन इंसान के लिए गर मैं कहूँ कि उसे अकेला पन महसूस हो रहा है, he is feeling lonely, वो अकेला गया, तो alone, lonely एक feeling है, एक हैसास है यह, I felt lonely in the hostel, hostel में मुझे अकेला पन महसूस हुआ, okay, isolated island होगा, हम कह सकते हैं आपसे, कि रात की समय isolated जगह ओपर अन्टनम विप्रितार तक क्या है, together एक साथ, accompanied, escorted, together एक साथ, I like to go, we like to go together for parties, accompanied एक साथ, तो यह इसके अन्टनम हैं, 29 and 30, let us see 29 and 30 क्या है, 29 है हमारा amazing, 29 is amazing, amazing होता है, आश्चरिय जनक बहुत बढ़िया, आश्चरिय जनक तो negative चीज़े भी हो सकती हैं, लेकिन हमें amazing के वाल अच्छी चीज़ों के साथ यूज़ करना है, amazing waterfall, amazing sunset, amazing performance, जो आपको चकित कर दें, जब युवराज सिंग ने last के six balls में छेंचके मारे, तो वो amazing performance थी, amazing, fantastic, fabulous, incredible, marvelous, आश्चरिय जनक तो negative चीज़े भी हो स सकती हैं, लेकिन यहाँ पर हम amazing को केवल positive चीज़ों के साथ ही प्रयोग करेंगे, ठीक है, यह देखिए, सोचिए, यह Mount Abu का sunset point है, और वहाँ पर लोग ऐसे कहते हैं, oh the sunset there is amazing, आश्चरिय जनक है, अगर adventurous लोग जाते हैं, तो उनको बड़ा amazing लगता है, अगर कोई बुज़ विपरीत क्या है, इसका विपरीत होगा, ordinary, commonplace, average, mediocre, और सतन, यह सब ही इसके opposite है, next है हमारा ambitious, ambition से आया, root word क्या है, ambition, what is your ambition in life, right now ma'am my ambition is to get a government job, okay, ambition होती है, आपकी, आपके जिवन का लक्ष क्या है, तो वहाँ से ambitious हुआ आपका महत्वा कांशी, I am an ambitious person, I am an ambitious person, I am an aggressive person, I am aggressive when it comes to my ambition, तो इसके सिननम है, aspiring, eager, longing, ardent, यह सभी इसके सिननम है, और opposite क्या है, antonyms क्या है, antonyms है content, संतुष्ट, satisfied whom है, जैसे आप इसे कुछ लोग जो है, वो SSE CIGIL clear करने के बाद content हो जाएंगे, लेकिन कुछ है कैसे हैं, जो आगे IS की भी तयारी करना चाहेंगे, तो वो जो आगे IS की तयारी करेंगे, वो तो ambitious है, अभी भी ambitious है, जॉब मिलने के बाद भी, और जो बैठ जाएंगे कि बस हो गया जी, बहुत हो गई मेरी पढ़ाई, अब तो बस इतना ही content है वो, satisfied, संतुष्ट, यह सभी ambitious के synonyms और antonyms थे, 31 and 32, amend, amend का मतलब होता है, संशोधन करना, कोई बदलाव लाना, कोई change लाना, आपने सुना होगा amendment, constitution का इतने बार amendment हुआ है, हमने constitution में इतनी बार संशोधन किया है, हमारे संविदान में, तो इसके synonym है improve, सुधार लाना, correct, rectify, यह सभी इसके synonyms है, और इसके विप्रितार्थक क्या है, विप्रिता लगना, now 31 का, we the people vote yes, move to amend, जब जनता कहें गया, आप amendment कीज़े तो amendment होगा, board of directors ने meeting की, और उन्होंने memorandum of association में कुछ amendments किये, amend का मतलब क्या होता है, amend का मतलब होता है, ठीक करना, ठीक करना, तो आप जूते के पास, सौरी, जब आप मोजी के पास जाते हैं, आप अपने जूते amend करवाने जाते हैं, कहीं कोई pipe वगेरा तूट गया, उसको ठीक करवाने के लिए, जो आदमी आएगा, वो उसको amend करेगा, उसको ठीक करेगा, तो amend का मतलब यही होगा, behavior भी amend होती है, आप behavior ठीक नहीं है, आप time पर उखते नहीं है, time पर खाते नहीं है, time पर सोते नहीं है, आपके तोड़े कान खीचे जाएंगे, तो behavior में भी सुधार आएगा, improvement आएगा, amendment होगा, 32, amplify, amplify होता है, बढ़ा चड़ा कर कहना, बढ़ा चड़ा कर कहना भी होता है, आपके गाडیों में एक amplifier होता है, cars वगेरा में होता है यह, यह जो है, आवास को उची कर देगा, music system में amplifier होता है, तो बड़ा करना बड़ा चड़ा कर कहना देखिए यह जो माइक है यह amplifier दस बजे के बाद कुछ एक शहरों में amplifier इस तरह की जो माइक वगएरा है उनका इस्तवाल करना मना है उसे धनी प्रदूशन होता है बिल्कुल सही बात है यह बिल्कुल सही बात है और एक amendment करके हमारा तो environment protection act वगएरा है उसमें amendment करके यह सभी शहरों के लिए हो जाना चाहिए कि 10 बजे के बाद कोई loud music नहीं होगा ठीक है तो amplify amplifier यह बड़ा करेगा boost करेगा enlarge करेगा expand करेगा increase करेगा और इसका opposite है lesson, compress, summarize, छोटा करना तो यह हमारा part 1 था और भी आगे देखते हैं मैं आपको बताना चाहूंगी कि हमारी website है ssccglpinnacle.com, ssccglpinnacle.com आप यहां visit कर सकते हैं, यहां पर बहुत सारे articles और बहुत सारी exercise हैं related to your exams, especially ssc, okay, we are focusing on ssc, हम ssc cgl पर ज्यादा focus करते हैं और हम cgl के specialized हैं, यहां पर आप देखेंगे कि एक line है, 80 products for ssc cgl join online coaching batch 2016-17 to get access of all products, new online coaching batch वगेरा, यहां पर एक पतली सी नीली रंगी पत्टी चलती रहती है, अगर आप उस पर click करेंगे, तो आपको 80 products for ssc cgl नजर आएंगे, मुझे बहुत सारे students कहते हैं कि माम आपके बहुत सारे videos जो हैं वो private में हैं, हम उनको देखना चाहते हैं, हम क्या करें, ह हम एक paid channel हैं, हम free education नहीं दे रहे हैं, जितना हम free afford कर सकते हैं, definitely उतना हम देते हैं, और उसको हम public domain में जालते हैं, लेकिन हमारे बहुत सारे students हैं, जो की pay करके हमें join करते हैं, अगर आप सारे video lectures देखना चाहते हैं, तो आपको pay करना होगा, जब आप ये 80 products पर click करेंगे, त EDNs करना चाहते हैं, टायर 1 की test series करना चाहते हैं, टायर 2 की test series करना चाहते हैं, वो सब इसमें हैं, और उसके बाद अगर आप ये सभी कुछ लेना चाहते हैं, सारी products लेना चाहते हैं, तो यहाँ पर एक ये नीचे देखिए, Pinnacle SSC Cigle 2016-17, online coaching batch है हमारा, दो साल के लिए है ये सभी 80 products इस online coaching batch का हिस्सा है, और future में भी जितने products बनेंगे, क्यूंकि आगे भी जो exams होंगे, हम उन सब के video lectures बनाएंगे, explanations देंगे, future में भी, जितने products बनेंगे वो इस online coaching batch का हिस्सा होंगे, इस का हिस्सा होंगे, आप यहाँ पर इसको join कर सकते हैं, और इसको join करने के बाद हमारा जो study material है, बिल्कुल detail में, सभी tricks, सभी tricks, बिल्कुल सभी जिस प्रका, जितनी भी आपको guidance वगेरा चाहिए, वो सब उसमें available है, क्योंकि हम SSC के specialized हैं, हम SSC को किसी भी और चीज के साथ club नहीं कर रहे हैं, हम आपको जेनरल तयारी नहीं कर वा रहे हैं, क्योंकि हर exam, एक specialized coaching मांगता है, specialized training मांगता है, उसके लिए special material चाहिए, उसके लिए special material चाहिए, वो सभी कुछ इसमें included है, इसमें एक लाख के आसपास questions है, एक लाख, more than 90,000 questions है, आपके practice करने के लिए, सबसे पहले आप सारे rules जानिए, अपने basic concepts clear कीजिए, उसके बाद practice exercise कीजिए, औ supporting video lectures देखे, ताकि आपके concepts बिलकुल clear हो सके, आप जैसे इसके member बनेंगे, आपको 500